Hello friends, welcome to study hack channel. जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, इसमें अभी तक हमने 15 एपिसोड कर लिए हैं। आज हमारा एपिसोड 16 है और यूँ कह सकते हो कि आज हमारी क्लास 16 है। तो इसमें हम नया करते क्या है, तो हम इसमें नया करते कि हम Mnemonics के यूज़ तो करते ही करते हैं, साथ में हम पिक्चर टेक्निक यूज करते हैं और स्टोरी के मेथड से vocab को लर्न करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ताकि आपको exam में ये क्वेश्चंस कभी भी गलत ना हो। और सिर्फ vocab ही नहीं डिस्कस करते, इसमें हम english के इंपॉर्टेंट ग्रामर रूल्स भी डिस्कस करते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी डिस्कस करते हैं। तो ये आपका कंप्लीट पैकेज है english क्लास के लिए। अगर आप english क्लास खोज रहे हो जो कि 25 से 30 मिनट में सारी चीज़ हो सके आपका कंप्लीट, तो आप बेस्ट जगह पे आए हो, ये आपके लिए बेस्ट क्लास है, ठीक है। और ये हमारा होता है मंडे टू फ्राइडे 5 पी एम पे, ओके। तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि पता है कि आपको मैं होमवर्क देता हूँ, और होमवर्क को आपको बताने पड़ते हैं आंसर, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। और आपको कब से कब तक बताने पड़ते हैं, जिस दिन वीडियो आती है 5:30 पी एम के बाद से आपको 10 बजे तक, रात के 10 बजे तक कमेंट करने होते हैं। अगर आपने इन बीच में अपने आंसर्स दिए, कमेंट किए, तो मैं उसको इंक्लूड करूँगा। अगर आप इसके बाद देते हो तो आई एम सॉरी कि मैं इसको इंक्लूड नहीं कर पाता हूँ, लेकिन आप कमेंट ज़रूर करें। अब जब भी करें कमेंट करें, अपने स्कोर बताएं और जो होमवर्क दिया गया है उसे ज़रूर कंप्लीट करें। ये आपके लिए बेनिफिशियल है exam के लिए, क्योंकि सारे पी वाई क्यू ही होते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए तो मैं बता दूं जिन्होंने कल का होमवर्क का आंसर दिया था, ठीक है, तो वो है मधुलिका पाटिल, ठीक है, सिर्फ इन्होंने आंसर दिया था। ये ssc cgl लिख रहे हैं कि सेशन इन्हें अच्छा लगा था, थैंक यू आपके अप्रिसिएशन के लिए। आप लोग अप्रिसिएट करते हो जब, तो मुझे भी अच्छा लगता है। मैं भी चाहता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग के लिए बेहतर कंटेंट ला सकूँ जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो, कम टाइम में आपको मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें दे पाऊँ, ठीक है। तो चलिए, मैं अभी क्वेश्चन नहीं डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि मैंने उसको इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। तो आगे आपको वो क्वेश्चन दिख जाएंगे जो होमवर्क में दिया था। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपना क्लास बिना देरी के। तो आज का जो पहला vocab का वर्ड है वो है एड्रेंट। आर्डेंट मतलब होता है उत्साही, ठीक है, इसको बोल सकते हैं पैशनेट, ईगर, जीलस, ये सब इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। अगर आप इसको याद करने की सोच रहे हो कि कैसे Mnemonics बनाए, तो आप किसी को बोलोगे अरे अरे ए आर से ले लो, अरे अरे डेंट मत मारो गाड़ी पे, मतलब बहुत ही उत्साहित है, बहुत उत्सुक है वो, आपका नया कार आया उसको देख के बहुत उत्सुक है, वो हाथ पैर मार रहा है, तो आप क्या बोलते हो कि अरे अरे डेंट मत लगा देना, ठीक है, गड्ढे मत कर देना इस पे, ठीक है, डेंट मतलब गड्ढे होते हैं। तो आप ऐसे फिगर से भी देख सकते हो कि ऋतिक रोशन और ये टाइगर श्रॉफ हैं, दोनों एड्रेंट हैं, ठीक है, एक उत्साही, ठीक है, अपने आप काम के लिए बहुत उत्सुक रहते हैं, ठीक। और इसके Antonyms की बात कर ले तो वो होता है हाफ हार्टेड, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है आर्डुअस। आर्डुअस मतलब होता है कठिन, डिफिकल्ट, स्ट्रेनुअस, वनरस, लेबोरियस, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। मतलब ऐसा काम जिसमें दो लोग, डीओ मतलब होता है दो, ठीक है, तो अरे हमें दो लोगों की, अस मतलब हमें, ठीक है, अरे हमें दो लोगों की जरूरत है। क्यों दो लोगों की जरूरत है? तो ये काम बहुत कठिन होगा, डिफिकल्ट होगा, तभी तो दो लोगों की जरूरत है, नहीं तो हम सिंगल पर्सन काफी था उस काम को करने के लिए। तो आप ऐसे कर सकते हो आर्डुअस का, अरे दो लोगों की जरूरत है और दो लोगों की जरूरत है, ऐसे बोल सकते हो। और ए आर से ले लो और डी ओ से दो लोगों की, अस मतलब हम लोग को और दो लोगों की जरूरत है, मतलब डिफिकल्ट टास्क है। जब हमें दो लोगों और की जरूरत पड़ेगी मतलब टास्क बहुत डिफिकल्ट है। तो आप ऐसे ही याद कर सकते हैं, Mnemonics बना लो खुद का कि और दो लोगों की जरूरत है, आर्डुअस मतलब कठिन, ठीक है। अब देख पा रहे हैं ये बहुत कठिन काम है, इसको इंक्लिनेशन पे ऊपर तक ले जाना पत्थर को बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है, और वो भी चिलचिलाती धूप में, ठीक है। एंटोनिम्स की बात कर लो तो इजी, आसान, इफॉर्टलेस, जिसमें कोई भी मेहनत ना लगे। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अरोमा। अरोमा मतलब होता है सुगंध, सेंट, स्मेल, ये सब इसको सिनोनिम्स है। अगर हमारी माँ कुछ बनाती है तो उसका क्या होता है, बहुत ही अच्छा सुगंध आता है, तो आप कहते हैं ना अरे माँ क्या बनाया है, पूछते हो ना कि अरे माँ क्या बनाया, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, तो वही होता है अरोमा। जो मम्मी किचन में कुछ अच्छा बनाती है तो उसके जो सुगंध आते हैं वही अरोमा होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कुकीज है, जब मम्मी कुकीज बनाएगी तो बहुत ही अच्छे उसके स्वाद आएंगे, उसके स्मेल आएगा, तो हम लोग पूछ लेंगे अरे माँ क्या बनाया, तो यहाँ से आप लिख लो अरे ओ माँ क्या बनाया, ठीक है, अरोमा आ जाएगा आपका। और इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा ऑडर, पंजेंसी मतलब बदबूदार, ठीक है, स्टिंजी भी बोल सकते हैं इसको, स्टिंजी भी बोल सकते हैं, ठीक है, एंटोनिम्स है इसके। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आर्टफुल। आर्टफुल मतलब होता है धूर्त। कैसा बंदा आर्टफुल होगा? जो कि आपसे धोखा कर ले, आपके साथ कुछ गद्दारी कर ले, तो वो सब आर्टफुल होते हैं। आर्ट मतलब होता है कला, ठीक है, कलेबाज हो, जिनके अंदर सारी कला हो, सारी खूबियां हो, तो वो आपको बेवकूफ बना सकते हैं, वो ऐसे लोग धूर्त भी होते हैं, ठीक है। तो इसको बोल सकते हैं कनिंग, क्राफ्टी, एस्ट्यूएट, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। ये बंदे को देख रहे हो, ये बहुत आर्टफुल है, धूर्त है, ये दोनों इसकी गप्पे मार रही हैं, बिचिंग कर रही हैं, ये बंदा बहुत धूर्त है, ठीक है। आप ऐसे देखो, इस बॉय को देखो, इसके जो टेल है ये डेविल वाले हैं, तो आपको ऐसे याद रहेगा कि ये बहुत धूर्त है, कनिंग है, ठीक है। एंटोनिम्स की बात कर ले तो इंजेनियस, ऑनेस्ट, ईमानदार, होगा इसका मतलब। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट है एस्क्रिप्शन। एस्क्रिप्शन मतलब होता है आरोपण या जोड़ना, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो हो जाए एट्रीब्यूशन, ऑथरशिप, गिफ्ट, ठीक है। तो इसके Mnemonics नहीं बन पा रहे, ठीक है। तो आप इस वर्ड को ऐसे ही याद कर लेना, ठीक है। थोड़ा सा डिफिकल्ट वर्ड है आई नो, लेकिन अगर आपको किसी का डिस्क्रिप्शन देना है या जिसके बारे में कुछ बनाना है तो आप कुछ में कुछ ना कुछ ऐड कर दो, ठीक है। कुछ अच्छा कुछ बुरा हमेशा ऐड करके ही बोलते हो, ठीक है, जोड़ते हो, एट्रीब्यूट करते हो उसमें, ठीक है। तो एस्क्रिप्शन से ऐसे ही याद कर सकते हो। Antonyms की बात कर ले तो होगा अनएट्रीब्यूटेबल, ठीक है। तो आप इस चीज को याद करें कि जब आप सक्सेस पाओगे तो एस्क्रिप्शन मतलब कुछ ना कुछ आप पे आरोप लगेगा। जैसे ही आप सक्सेस होते हो तो आरोप लगते चले जाते हैं आप पे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा वर्ड कौन सा है। तो नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन स्टार्ट हो गया, जैसा कि आपको पता है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है अपार्टमेंट। अपार्टमेंट आप सभी को पता होगा, ठीक है। किसी इमारत में कमरों का समूह ही अपार्टमेंट कहलाता है, ठीक है। A set of rooms forming one residence in a building. अब देख पा रहे हो ये अपार्टमेंट, इसमें बहुत सारे सेट ऑफ रूम्स होते हैं और एक ही जगह रेसिडेंस होते हैं एक बिल्डिंग में, तो उन्हीं को अपार्टमेंट कहते हैं। आप सभी इसको जानते होंगे, फिगर से भी आपको क्लियर होगा। चलिए इसको ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका होमवर्क था कल यही, ठीक है। अपैथेटिक मतलब होता है उदासीन, यही था आपका क्वेश्चन और इसका आंसर होता है शोइंग और फीलिंग नो इंटरेस्ट, इंथुजियाज्म और कंसर्न, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जो कि कुछ भी नहीं दिखाता, कोई इंटरेस्ट ही नहीं दिखाता। अब देख रहे हैं इस बंदे को कह रहा है आई डोंट केयर, कुछ भी हो जाए उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, उदासीन व्यक्ति होता है ना, उसको किसी इंथुजियाज्म से मतलब है ना किसी चीज से कंसर्न है, कोई भी मतलब ही नहीं है। आप ऐसा कर सकते हो देश दुनिया से कटा हुआ व्यक्ति, उदासीन, जैसे किसी से कुछ मतलब नहीं। अब देख पा रहे हो इस बंदे को अपैथी ने इसको ऐसे घेरा है कि ना उसको लोकल पॉलिटिक्स में क्या चला उससे मतलब है, ना ओलंपिक्स गेम्स का मतलब है, ना एजुकेशन, ना इन्वायरमेंट, नेशनल पॉलिटिक्स, किसी से कोई मतलब नहीं है, मतलब पूरा उदासीन, ठीक है। अपैथिक बोल सकते हैं, अपैथिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, इससे रिलेटेड एक और वर्ड है, ठीक है। ये है क्या, उदासीन हमारा फीलिंग्स हो रहा है, ठीक है। और एक होता है अपैथी, मतलब उदासीनता, मतलब feeling of not being interested in और इंथुजियास्टिक, ठीक है। इसमें ऐसा फील होता है कि हम लोग किसी से कटे हुए, हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई भी हमें इंथुजियाज्म नहीं है, तो ये जो फीलिंग्स आती है उसी को अपैथी बोलते हैं, ठीक है। दोनों सेम ही, सेम टाइप की है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं।
नेक्स्ट है एफेसिया। एफेसिया मतलब होता है बोली बंद होना। एक ऐसा मेडिकल प्रॉब्लम होता है, आप बोल सकते हो ये मेंटल प्रॉब्लम ही होता है, जब हम स्पीच खो देते हैं, हमें पता नहीं चलता हमें बोलना है क्या, हम चाहते कि ये बोल पाए लेकिन हम बोल नहीं पाते, ठीक है। एफेसिया, जैसे कि ये इसे देख लो, इस बंदे को, ये बोलना चाहता है कि please give me a glass of water, लेकिन ये बोलता है प्लीज, वो मतलब रुक रुक के बोलता है, वो भूल जाता है बीच की चीजें, उसे याद ही नहीं होती कि बोलना क्या है, वो बोलना चाहता है लेकिन बोल नहीं पाता। ऐसी कंडीशन को एफेसिया बोलते हैं। जैसे इसको देख लो, यहाँ पे ये बोले आई लाइक कैट्स, तो आई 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 कैट कैट ऐसे करके बोलते हैं, मतलब थोड़ी सी उनकी बोली बंद हो जाती है बीच में, वो भूल जाते हैं कि आखिर बोलना क्या है, उनकी स्पीच बीच की गायब हो जाती है। ये एक लैंग्वेज डिसऑर्डर है, ठीक है, मेंटल कंडीशन होता है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एपियरी। एपियरी मतलब होता है मधुमक्खियों के पालने का स्थान, ठीक है, ऐसा प्लेस जहाँ पे बीज को केप्ट किया जाए, मधुमक्खियों को रखा जाए, a place where bees are kept. Api जो वर्ड होता है, रूट वर्ड होता है बीज के लिए, ठीक है, ये जो रूट वर्ड है वो बी के लिए है। तो एरी मतलब होता है प्लेस, ठीक है, जहाँ पे केप्ट किया जाए, ठीक है। आप देख पा रहे हो इस मधुमक्खी को, यहाँ पे मधुमक्खियों को रखते हैं ऐसे डब्बों में, ठीक है, तो यही है एपियरी। चलिए आप ऐसे याद रखोगे इस वी को, एपी से याद रखना बी, ठीक है, इस एपी से याद रखना इस बी को, दिमाग में रखना, अपने आप आ जाएगा आंसर। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है। तो आज का पहला ईडियम जो है वो है रे ऑफ होप, मतलब क्या होता है, आशा की किरण, ठीक है। अगर आप कहीं सैडनेस में हो, वहां पे एक रे ऑफ होप हो तो उसी को बोलते हैं आशा की किरण। आप देख सकते हो इस लड़की को यहाँ पे घने जंगल अंधेरों में बैठी हुई है, डर से सहमी हुई, तो यहाँ से एक किरण आया, ठीक है, तो इसी को बोलते हैं रे ऑफ होप। तो इसमें उम्मीद जगी कि अब मैं बाहर निकल सकती हूँ, वहां से लाइट आ रहा है तो मैं लाइट की तरफ जाऊंगी, तो हो सकता है कि मैं जंगल से बाहर चली जाऊँ। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जब कोविड वायरस आ गया था, फैल गया था, तो डॉक्टरों के लिए जो वैक्सीन आई थी कोविड वाली, वो क्या थी, रे ऑफ होप थी लोगों के लिए, आशा की किरण, ठीक है। ये आशा वाली किरण है, ये आपका डर वाली किरण नहीं है, क क क क किरण शाहरुख खान वाली, ठीक है। तो याद रखना ये रे ऑफ होप है। तो मतलब क्या है, something that provides a small amount of optimist in a difficult situation. Difficult situation में जो आपको थोड़ी सी उम्मीद जगे वही होती है रे ऑफ होप, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो कि ये लोग फंस चुके थे एक आइलैंड पे, तो वहां पे कह रहा है कि देखो देखो एक प्लेन है, तो ये हमारे लिए रे ऑफ होप है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट हमारा ईडियम है अ रेड लेटर डे, मतलब क्या होता है, महत्वपूर्ण दिवस, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट डे भी बोल सकते हो रेड लेटर डे का।
An important day, a day that is pleasantly noteworthy और memorable, happy and significant day, a very special day. तो ये रेड लेटर डे क्या होगा? जिस दिन आपकी शादी होगी, ठीक है, तो वो आपके लिए रेड लेटर डे होगा, बहुत महत्वपूर्ण, क्योंकि अगले बार आपको एनिवर्सरी, मैंने कल पढ़ाया था ना एनिवर्सरी, तो एनिवर्सरी विश करनी पड़ेगी, नहीं करोगे तो फिर आपको पता है कि वाइफ का क्या रिएक्शन होगा, फिर आप या तो घर में रहोगे या घर से बाहर रहोगे, आपकी स्थिति क्या होगी आपको भी नहीं पता। तो ऐसे याद रखना कि एनिवर्सरी जैसे नहीं भूल सकते वैसे ही रेड लेटर डे होता है। रेड लेटर डे मतलब समझ ही लो एनिवर्सरी मतलब बहुत महत्वपूर्ण दिन, उसको भूला नहीं जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है a red rag to a bull, मतलब मुसीबत को न्योता देना। अगर आप बुल को रेड फ्लैग दिखाओ या रे लाल कपड़ा दिखाओ तो फिर तो आप जानते ही हो कि आगे होना क्या है। देख रहे हो ना, you know the rest. जब कपड़ा दिखा रहा है ये बंदा लाल कपड़ा बुल को, तो समझ ही रहे हो कि इसने मुसीबत को न्योता दे दिया, दावत दे दिया, इसके बाद इसके साथ जो होगा ये वही जानता है। देख पा रहे हो यहाँ पे बुल कितना एंग्री है लाल कपड़ा देख के, अरे मुझे लाल कपड़ा दिखा रहा है, ऐसे करके बहुत एंग्री हो गया, ठीक है। An object utterance और act which is certain to provoke someone, ठीक है, ऐसा ऑब्जेक्ट हो या फिर कोई वर्ड हो जो कि दूसरे को प्रोवोक करे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ रॉटेन एप्पल, मतलब क्या होता है, बुरी संगत। अगर सड़ा हुआ एप्पल होगा मतलब बुरा ही होगा, उसको खा नहीं सकते ना आप, जो खराब हो गया तो बुरी संगत। A single bad person और थिंग इन ए ग्रुप, किसी भी ग्रुप में आपने देखा होगा ग्रुप में बहुत सारे पर्सन है, ठीक है, तो एक पर्सन ऐसा होता है कि जिसको आप बोल सकते हैं रॉटेन होगा, जो सारे ग्रुप को बर्बाद कर देता है, खुद तो बर्बाद होता ही है सनकी सा ऐसा, और सारे ग्रुप को बर्बाद कर देता है, उसी को बोलते हैं अ रॉटेन एप्पल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा a sacred cow. Sacred cow मतलब क्या होता है, अनिंदीय व्यक्ति, ठीक है, अनिंदीय व्यक्ति मतलब a person never to be criticise, ऐसा व्यक्ति जिसकी निंदा नहीं की जा सकती है, कभी क्रिटिसाइज नहीं किया जा सकता, उसी को बोलते हैं सेक्रेड काउ। देख सकते हैं इस काउ को, हम कभी इस काउ को हिंदू धर्म, हिंदूज में कभी भी इसको हम क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप इस पिक्चर से देख सकते हो, ये देखो काउ कितना सेक्रेड है, हाथ जोड़ के खड़ा है, ठीक है, ये देखो। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको पता है जैसा कि हमारा पेंडोरा बॉक्स होता है, ठीक है, जिसको हम ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है, अगर पुराने स्टूडेंट हो गए तो आपको पता होगा, अगर आप नए हो तो आपको नहीं पता। तो हम जैसे ही इसको ओपन करते हैं, की लगाते हैं और ओपन होता है, तो इसमें हमें क्या निकलता है, इसमें निकलता है सौ गोल्डन रूल्स, ठीक है। वो रूल्स जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और हेल्पफुल होते हैं एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले क्वेश्चंस के लिए, ठीक है।
तो हम एक बार में 100 रूल्स तो नहीं डिस्कस करते, तो डेली एक क्लास होती है और डेली एक रूल डिस्कस करते हैं और सारे रूल्स इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्हीं पे बेस्ड आपके क्वेश्चंस आते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस PYQ में आ चुके हैं, ठीक है, तो आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हो। तो अभी हम पार्टिसिपल्स और इन्फिनिटिव्स के बारे में पढ़ रहे हैं रूल्स। तो आपको जैसा कि ये रूल्स कह रहा है कि आज का जो रूल कह रहा है कि कंजंक्शन देन है जो होता है वो फॉलोड होता है बेयर इन्फिनिटिव से, ठीक है। तो देन जहां भी लगा होगा उसके बाद बेयर इन्फिनिटिव ही होगा, ठीक है, ना टू इन्फिनिटिव होगा ना जेरेंड होगा, कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ बेयर इन्फिनिटिव ही चाहिए उसको। एग्जाम्पल देख लो आप, he had better read than to write, ठीक है। तो देन के बाद टू लगा है, आपको पढ़ने में अटपटा नहीं लगेगा। आप सोचोगे कि मैं पढ़ के ऐसे एरर detection sentence इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन कर लूंगा, तो कोई कोई चीज होती है जो आपको फंसा देगी, जो कि यहाँ पे फंसा देगी, आपको अटपटा तो नहीं लगेगा, लेकिन ये गलत है। तो सही क्या होगा, तो he had better read than write, ठीक है, he had better read than write, तो ये आपका सही हो गया। तो आप इसको याद रखेंगे, ठीक है, नहीं तो आपके 2 नंबर चले जाएंगे exam में, ठीक है, और इसको याद रखो 2 नंबर पक्के हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको पता है कि हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन आता है, तो आज हम बात करेंगे फिफ्थ दिसंबर के शिफ्ट 4 के vocab की, ठीक है। तो आपको 10 सेकेंड मिलते हैं और आपको उसी 10 सेकेंड में क्वेश्चन के आंसर करने पड़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है एंटोनिम्स बताना है आपको रूथलेसली का, और 4 ऑप्शन है लेनिएंटली, इंडिफरेंटली, और ये हो गया अनस्क्रपुलसली और ट्राइनिकली। तो चलिए फटाफट आंसर करेंगे। तो चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया और आपको इसका सही एंटोनिम्स बताना है। तो रूथलेसली का जो सही एंटोनिम्स होगा वो होगा लेनेंटली, ठीक है। रूथलेसली मतलब क्या होता है, बेरहमी से, बेदर्दी से, ये सब होता है, ठीक है। और इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो अनस्क्रपुलसली, ट्राइनिकली, ये सब इसके सिनोनिम्स है, रूथलेसली के ही सिनोनिम्स है। इसको आप बोल सकते हो क्रूली, क्रूएली होता है ना, क्रूएल, क्रूएली भी बोल सकते हैं, बेरहमी से। तो अनस्क्रपुलसली और ट्राइनिकली भी इसके सिनोनिम्स ही है, ठीक है। लेन, लेनिएंटली का बात कर ले, लेनिएंटली का तो इसका मतलब होता है उदारता पूर्वक, ठीक है। इसको बोलते हैं जेंटली, इसको बोल सकते हैं जेंटली और क्या बोल सकते हैं सॉफ्टली, ठीक है। अगर बात कर ले हम इंडिफरेंटली का, तो इंडिफरेंटली मतलब होता है क्या, उदासीनता से, ठीक है। उदासीनता मतलब आप बोल सकते हो इसको स्कॉर्नफुली, स्कॉर्नफुली, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स हो गए। और क्या बोल सकते हो, वैकेंटली भी बोल सकते हो इसको आप, ठीक है, बाकी ये दोनों तो इसको सिनोनिम्स है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपको अपोजिट यानी कि Antonyms ही बताना सीज का, ठीक है। बहुत इजी वर्ड है, दस सेकेंड आपके लिए बहुत काफी है। और ओरिजिन, हॉल्ट, प्रोड्यूस और बिगिन, ये इसके ऑप्शंस हैं। तो चलिए फटाफट आंसर कीजिए। इसी तरह आपका टाइम अप हो गया। तो मैं बता दूं सीज मतलब होता है कोई भी चीज स्टॉप हो जाना, बंद हो जाना, ठीक है, ये होता है इसका मतलब। तो आप वो आप लोगों को इसका आंसर पता चलेगा। इसका अपोजिट पूछा है तो क्या हो जाएगा, बिगिन मतलब प्रारंभ करना। प्रोड्यूस आपको पता है, हॉल्ट भी पता है, ठीक है, ओरिजिन भी पता है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहा कि ईडियम बताना है, ईडियम का मतलब बताना है इन हॉट वाटर। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है, आप दस सेकेंड है। To be in trouble, to dip in hot water, to be in a hot climate, to feel relax. चलिए चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर करेंगे। तो चलिए इसी का टाइम अप हो गया। अब आई होप आप लोगों ने आंसर किया होगा और सही आंसर किया होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा टू बी इन ट्रबल। अगर आप गर्म पानी में हो, गर्मी का दिन हो और गर्म पानी में कोई आपको रख दे तो क्या होगा, आप ट्रबल में होंगे, आपको बहुत मुसीबत झेलना पड़ेगा। तो यही होता है इन हॉट वाटर मतलब टू बी इन ट्रबल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको सिमिलर मीनिंग बताना है, मतलब क्या सिनोनिम्स बताना है प्लॉजिबल क्या। चार ऑप्शन है, जस्ट, लीगल, क्रेडिबल, यूजलेस, ठीक है। तो सिनोनिम्स बताना है आपको। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया, आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा फटाफट कमेंट बॉक्स में। तो इसका जो सही सिनोनिम्स होगा प्लॉजिबल का, तो वो क्या होगा, वो होगा हमारा क्रेडिबल, ठीक है। क्रेडिबल इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। मतलब क्या होता है प्लॉजिबल, क्रेडिबल मतलब जिस पे विश्वसनीय है, जो कि विश्वास करने योग्य, ठीक है। जस्ट मतलब क्या होता है अभी अभी, लीगल कानूनी रूप से, यूजलेस जिसका कोई यूज ना हो। तो आप क्रेडिबल के लिए सिनोनिम्स मुझे एक याद आ रहा है, तो आप इसको बोल सकते हो लाइकली, लाइकली बोल सकते हो, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, टेनेबल भी बोल सकते हैं, टेनेबल भी बोल सकते हो इसको। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात चलते करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। An excessive intense desire for returning to past और लॉस्ट कंडीशन। चार ऑप्शन है, अफेक्शन, ग्लिटरेटी, नॉस्टैल्जिया, पैरानोइया, ठीक है। तो टाइम अप हो चुका है, आई होप आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, वो होगा नॉस्टैल्जिया, मतलब पीछे वक्त में ऐसा कंडीशन जब कि आपको पुरानी चीजें याद हो, आप उसी में स्टक हो जाओ, बार बार उसी में खोए रहो, तो उसी को बोलते हैं नॉस्टैल्जिया, ठीक है।
अफेक्शन मतलब आपको पता ही है क्या होता है, फीलिंग ऑफ लविंग और डिसलाइक, ठीक है, फीलिंग ऑफ लविंग, लाइकिंग, ये सब होता है। अफेक्शन मतलब क्या होता है, स्नेह, लाइक करने का मतलब ये होता है। और ये बात, ये वर्ड जो है ग्लिटरेटी, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मैं बता दूं कि ऐसा व्यक्ति जो कि प्रसिद्ध हो, समृद्ध हो, ठीक है, सुशील हो, उसके बारे में बात किया जाता है। ग्लिटरेटी मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो कि फेमस भी हो, ठीक है, रिच भी हो और फैशनेबल भी हो, ठीक है, ग्लिटरेटिव होता है। चलिए मैं लिख देता हूँ, आपको याद रहेगा, Fashionable, rich and famous person, famous people, ठीक है, ऐसे पर्सन जो कि रिच हो, जिनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। पैरानोइया, पैरानोइया आप लोगों के लिए हो सकता है नया हो, तो इसमें क्या होता है, वहम होता है, आपको हो जाता है वहम हो जाए कि इसमें एक मेंटल इलनेस है, ठीक है, ऐसा कंडीशन है जब आपको ऐसा बिलीफ होता है कि जो भी आपके साथ कोई कुछ कर रहा है वो गलत करने की कोशिश कर रहा है, हमेशा आपको ये दुख रहता है, आपको हमेशा ये लगता रहता है कि लोग जो है हमारा बुरा ही चाहते हैं, हमें हार्म कर देंगे, ऐसा आपको वहम होता है। तो ये एक मेंटल कंडीशन होता है पैरानोइया, ठीक है, जिसमें आपको हमेशा फील होता है, इलनेस है, ठीक है, मेंटल इलनेस है, जब आपको फील होता है कि जो लोग हमारे साथ हमेशा गलत ही करेंगे, गलत व्यवहार करेंगे या फिर गलत कुछ हरकत करेंगे, तो ऐसा फील होना ही पैरानोइया कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, वन वर्ड आपको बताना है, the act of killing one's mother, ठीक है, बहुत ईजी है, बहुत बार आ चुका है ssc में, रिपीटिव हो चुका है, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। चलिए आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, मैट्रीसाइड। मैट्री होता है मदर के लिए रूट वर्ड, ठीक है, मैट्री मदर के लिए रूट वर्ड होता है, साइड मतलब किलिंग, ठीक है, ये सब किलिंग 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 पे बेस्ड है। और बात कर ले जोरोसाइड, जोरोसाइड, जोरी साइड, तो जोरी से आप याद रखते हो जोरू, ठीक है, जोरी साइड से आप याद रखो जोरू। जोरू मतलब क्या होती है, वाइफ, तो killing of one's wife is called zoricide. Homicide मतलब क्या होता है, होमिसाइड मतलब इलीगल, ठीक है, illegal killing of one person by another person, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को जब मार देता है इलीगल तरीके से, उसी को होमिसाइड कहते हैं। रेजी होता है किंग के लिए, ठीक है, रेजी मत, रेजी जो शब्द होता है वो किंग के लिए होता है। तो रेजिसाइड कौन होगा, ऐसा व्यक्ति जो कि राजा की हत्या करेगा, a person who kills king. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
तो नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है रैथफुल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, प्लीज, एमिएबल, फ्यूरियस, कॉर्डाइल, ठीक है। बहुत ही इजी है, बहुत बार पूछा जा चुका है, तो आई होप आप लोग बहुत जल्दी आंसर कर दोगे कमेंट बॉक्स में और सबके आंसर सही हो गए होंगे। तो टाइम भी अप हो गया। तो रैथफुल का जो सही सिनोनिम्स है वो है फ्यूरियस, ठीक है। रैथफुल मतलब क्या होता है, रैथफुल मतलब क्या होता है, कमेंट में आप लोग बताइए जल्दी जल्दी। तो रैथफुल मतलब होता है गुस्से से भरा हुआ, ठीक है, गुस्से से भरा हुआ। इसके एक सिनोनिम्स है इरफुल, ठीक है, तो आप ये भी याद रखेंगे, ठीक है। प्लीज मतलब होता है खुश, ठीक है, प्लीज मतलब आप बोल सकते हो खुश, ठीक है, हैप्पी, ठीक है। एमिएबल मतलब होता है सौम्य, एमिएबल बोल सकते हो आप इसको जेंटल, सौम्य, तो जेंटल भी बोल सकते हो, माइल्ड भी बोल सकते हो, ठीक है। तो प्लीज का एक और सिनोनिम्स मुझे याद आया, मैं बता देता हूँ, याद आया तो बता ही देता हूँ, एलेग्रो, ठीक है, ये भी होता है इसका सिनोनिम्स। और बात कर ले फ्यूरियस, तो रैथफुल का ही सिनोनिम्स है। कॉर्डाइल का अगर बात कर ले, ठीक है, कॉर्डाइल मतलब क्या होता है, फ्रेंडली, ठीक है, कॉर्डाइल मतलब फ्रेंडली होता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपका होमवर्क है, ठीक है, a sight for sore eyes, ठीक है, ईडियम है, इसका आपको मतलब बताना है, ठीक है। इसके लिए आपको मैंने पिक्चर भी दे दिया हिंट के लिए। तो a sight for sore eye idiom का आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, और कब से कब तक बताना है आपको, पाँच बज के तीस मिनट जब पीएम हो जाए शाम के, तो रात के दस बजे तक बताना है, ताकि मैं अगले दिन आपका नाम इंक्लूड कर सकूं, ठीक है। तो चलिए, तो आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी है तो लाइक कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जो कि vocab सीखना चाहते हैं एकदम basic से, या फिर जिन्हें vocab का कंपाइलेशन चाहिए प्रीवियस ईयर का, तो वो भी इस क्लास को देख सकते हैं, ठीक है। और हमारी क्लास ज़्यादा लंबी होती नहीं है, आप सभी को पता है, पच्चीस से तीस मिनट के अंदर खत्म हो जाती है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर अगले लेक्चर में लाता हूँ कुछ नए वर्ड्स, ठीक है। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।